हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लेकर के आए हैं उत्तराखंड बोर्ड class 10th वालों के लिए hindi का सैंपल पेपर। ठीक है, मैं आपको दिखाने वाला हूं कि जो आपका सैंपल पेपर है वो किस तरीके का आया हुआ है। ठीक है, जिससे क्या है आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जो बोर्ड में पेपर आने वाला है वो किस तरीके का या किस पैटर्न पर वो पेपर आने वाला है। ठीक है, और हाँ, एक इम्पोर्टेंट बात है, ये आप ज़रूर ध्यान रखें, ये जो सैंपल पेपर दिखा रहा हूँ मैं अभी आपको, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, इस ये जो सैंपल पेपर है इसको भी आप तैयार करके जाएं, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि क्या है हमारे सैंपल पेपर में से ही आ जाते हैं। ठीक है, तो सैंपल पेपर भी आप सॉल्व करके जाएं पूरा का पूरा। ठीक है, तो पेपर स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और इसी तरीके के और भी क्वेश्चन पेपर्स पर वीडियो चाहते हो या किसी भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सोल्यूशन पर वीडियो चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी class 10th से रिलेटेड किसी भी टॉपिक्स पर या किसी भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सोल्यूशन पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। ठीक है, अब देखते हैं हम इस पेपर को। इस पेपर में क्या है, हमारे दो ही खंड होते हैं, आ और बा, जैसे कि आपको पहले पॉइंट में आपको दिख रहा होगा। और दोनों खंडों में जो भी क्वेश्चन दिए होते हैं वो करने अनिवार्य होते हैं। अगर चॉइस दे रखी है तो आप कर सकते हैं, वरना जो क्वेश्चन दे रखे हैं वही करने अनिवार्य होते हैं। ठीक है, अब जो इसमें जो हमारा आ और बा खंड आते हैं, मैं उसके बारे में आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ। इसमें पेपर में तो लिखा नहीं है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो आ खंड में भी क्या है, एक तो आपके इसके अंदर व्याकरण के क्वेश्चन आते हैं, जो कि व्याकरण जो आपकी hindi व्याकरण की बुक होगी उससे रिलेटेड, और दूसरे इसमें आते हैं जो आपकी hindi की बुक है जिससे आप पढ़ते हैं, जिसमें क्वेश्चन आंसर वाली जो होती है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो आ खंड में तो आपके ये दो पोर्शन से आता है, और ये जो टोटल आता है ये टोटल आता है छप्पन नंबर का। ठीक है, फिफ्टी सिक्स नंबर का व्याकरण प्लस hindi के क्वेश्चन, ये दोनों के दोनों आते हैं आ खंड में। अब जो इसका बा खंड है उसमें आता है हमारा विनोदनी का, ठीक है, जो आपकी संस्कृत वाली होगी विनोदनी का, वो आता है हमारा चौबीस नंबर का। तो दोनों मिलाकर ये हो जाते हैं अस्सी नंबर के। और हाँ, जो आपकी विनोदनी की है, अगर आप उसको ढंग से करके आएंगे तो आपके चौबीस में से चौबीस पक्के ही हैं। ठीक है, क्योंकि उसमें क्या है, हमें मैथ की तरह नंबर मिलते हैं। जैसे मैथ में अगर आपका क्वेश्चन सही है तो पूरे पूरे नंबर मिलते हैं, तो वैसे ही क्या है यहाँ पर विनोदनी है तो उसमें भी क्या है आपको बिल्कुल ठोस नंबर मिलते हैं। ठीक है, आपके वहाँ पर नंबर नहीं कट सकते। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा विनोदनी भी तैयार करके जाएँ। चौबीस में से आपके अगर आप ढंग से तैयारी करके जाएंगे तो चौबीस भी आ सकते हैं, वरना बीस नंबर आपके कहीं नहीं गए चौबीस में से। ठीक है, और पास होने के लिए अगर चौबीस में से अगर आपके वहाँ बीस आ जाते हैं, ठीक है, और चौवन में से आपके अगर 20 भी आ गए, 20 वहाँ और 20 यहाँ, 40, और प्रैक्टिकल के आपके हैं ही 20 नंबर, ठीक है। 20 में 16 17 कितने भी आपको मिल सकते हैं, वो तो स्कूल के ऊपर है, तो आपको इतने नंबर मिल जाएंगे, आप आराम से पास हो सकते हैं। इसलिए व्याकरण को तरीके से आप तैयार करके जाएं, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके क्वेश्चंस पर। जैसे इसमें पहला क्वेश्चन आया हुआ है, इसमें गद्यांश, ये हमारा 7 नंबर का है, ठीक है। इसमें क्या है, हमें एक पैराग्राफ दे रखा होगा, जैसे आपको ये पैराग्राफ दिख रहा होगा पूरा का पूरा यहाँ तक है, और इससे रिलेटेड हमारे पास क्या है, ये 5 क्वेश्चन है। पूरा जो पैराग्राफ था वो हमें 7 नंबर का दिखाया था यहाँ पर, और जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन है वही है, मतलब 2 नंबर का एक क्वेश्चन, फिर दूसरा भी 2 नंबर का, और बाकी एक एक नंबर के। तो टोटल कितने हो गए, 2 2 4 5 6 7, टोटल हो गया ये 7 नंबर का पैराग्राफ जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको इसके जो क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, इसके जो आंसर है वो क्या है, आप सारे के सारे इस पैराग्राफ में से ढूंढ ढूंढ कर यहाँ पर आंसर इसके लिख सकते हैं, ठीक है। और कहीं से नहीं लिखना आपको, इस पैराग्राफ से इसके आंसर लिखने हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में क्या है, हमें निबंध लिखना है, और निबंध में हमें बोल रखा है कि 250 शब्द में निबंध को लिखना है, और दो हमारे पास ऑप्शन दे रखे हैं कि या तो आप लिख करिए हमारी राष्ट्रीय एकता या छात्र अनुशासन, ठीक है। इन दो में से जो भी आपको बढ़िया तरीके से आता हो आप वही करें, ठीक है। और ये हमें जो दे रखा है, पहला प्रस्तावना, राष्ट्रीय एकता, अखंडता की आवश्यकता, और ये सारे जो पॉइंट दे रखे हैं इसे पहले वाले में भी और दूसरे वाले में भी, तो ये एक प्रकार से क्या है, इनकी हेडिंग है। हेडिंग के अंदर हमें लिखना है बना बना कर, ठीक है। हेडिंग है, ये हमारी हेडिंग हो गई सारी की सारी जो हमें दे रखी है 1 से लेकर 5 तक, इनके बारे में ही हमें लिखना है। तो कुल मिलाकर 250 शब्द है, तो आप दो ढाई तीन पेज करीब आप लिख कर आ जाएँ तो आपके इतने हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, और ये हमारा जो पैराग्राफ है 8 नंबर का आता है। अगर आप ये हेडिंग में ही अगर लिख करके आएंगे बड़े तरीके से, तो आपके इसमें 8 में से भी 5-6 नंबर आपके कहीं नहीं गए, ठीक है। अब देखते हैं हम तीसरा क्वेश्चन। तो तीसरे क्वेश्चन में आपको पत्र लिखना है, यानी कि एप्लीकेशन, तो दोनों में से अथवा में भी दे रखा है और ऊपर भी, तो दोनों में से जो भी आपको बड़े तरीके से आती हो, जो आप पढ़ करके आए हो, वो एप्लीकेशन आप करके वहाँ पर आ सकते हो। और ये एप्लीकेशन हमारी 4 नंबर की है, ठीक है। अब यहाँ से क्या है, आपका व्याकरण वाला पोर्शन शुरू हो चुका है, जैसे एप्लीकेशन हो गई, ठीक है। और ये भी चौथा क्वेश्चन भी हमारा व्याकरण का है, का और खा में क्रियापद छांट कर उनके भेद लिखिए, ठीक है। तो इसमें दे रखे हैं हमारे पास एक पोर्शन हमारे पास कितने नंबर का है, 1 नंबर का, एक खंड, सही है। दो क्वेश्चन है हमारे पास और दोनों ही क्या है, 1 नंबर के हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारे दो क्वेश्चन 2 नंबर के। ऐसे ही सेम हमारे पास इसका दूसरा वाला दे रखा है खंड, उसमें भी क्या है हमारे 2 क्वेश्चन है, एक एक नंबर के। ये सब हमारी व्याकरण चल रही है, तो इसलिए व्याकरण पढ़ के जाएं, ये नंबर में आती है पेपर में। पांचवा क्वेश्चन भी हमारा व्याकरण का है और ये और ये चारों क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं, टोटल क्वेश्चन है हमारा 4 नंबर का।
ठीक है, ये छठा क्वेश्चन भी हमारा व्याकरण है। इसमें हमें पर्यायवाची लिखने हैं और क्या लिखना है, निम्न में से सूर्य का अर्थ छांट कर लिखोगी, सूर्य का हमारा क्या अर्थ होगा। एक एक नंबर के हमारे क्वेश्चन है, हमें ऑप्शन भी दे रखे हैं, इसमें खाली हमें चूज करना है कि हमारा कौन सा आंसर सही होगा और ये एक एक नंबर के हैं। अगला है कि निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर किसी एक काव्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमारे पास दो काव्यांश दे रखे होंगे और उसमें क्या है, हमें जो भी क्वेश्चन नीचे दे रखे होंगे वो क्वेश्चन हमें करने हैं, यानी कि दो क्वेश्चन दे रखे होंगे, क्योंकि यहाँ पर लिखा है टू इंटू टू बराबर फोर, ये दो क्वेश्चन दे रखे होंगे। ठीक है, या तो आप ये पहले वाले में से सॉल्व कर सकते हैं कोई भी दो क्वेश्चन, या तो आप ये दूसरा वाला जो दे रखा है इसमें से कर सकते हैं कोई भी क्वेश्चन। ये आपके जो बुक होगी उसमें कविताएं दी होती हैं, ठीक है, ये वहाँ से लिया गया है, कहीं आप इसे ढूंढते रहें। अब इसका आठवां क्वेश्चन है। अब ये क्या है, जो आपकी हिंदी की बुक है जो उसमें क्वेश्चंस होते हैं ये वो आने स्टार्ट हो गए। इसमें लिखा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो क्वेश्चनों के उत्तर दीजिए। तीन क्वेश्चन दे रखे हैं, इसमें से दो जो क्वेश्चन आपको याद हो वो क्वेश्चन आप यहाँ पर कर दें। एक क्वेश्चन हमारा दो नंबर का है, दो क्वेश्चन हो गए चार नंबर के, ठीक है। और जब क्वेश्चन आप कर रहे हो तो ऊपर पढ़ लें कि वहाँ पर क्या लिखा है। जैसे निम्नलिखित में से दो क्वेश्चन है, अगर आपने नहीं देखा तो आप तीनों क्वेश्चन कर आएंगे, और गलती से आपका अगर पहला वाला गलत है, ठीक है, बाकी नीचे के दो वाले सही हैं, तो आपका जो गलत वाला है वो भी चेक हो जाएगा, जो लास्ट वाला सही है वो चेक नहीं होगा। तो इसलिए पहले पढ़ें, पहले क्वेश्चन में हमें देखें कि हमें क्या करना है, ठीक है, उसके बाद करना स्टार्ट करें, ठीक है, इसलिए पेपर को ध्यान से पढ़ें। नवा क्वेश्चन है, नवे क्वेश्चन में क्या है, हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, का और खा। का हमारा एक नंबर का है और खा भी एक नंबर का है, तो दोनों ही इसमें करने हैं, कोई ऐसी चॉइस नहीं है। दसवां क्वेश्चन है, दसवें क्वेश्चन में फिर से गद्यांश आ गया, उसे पढ़ना है और दो गद्यांश दे रखे हैं, जो भी आपको क्या है बड़े तरीके से आता हो वो करें। और दो क्वेश्चन जैसे ऊपर आए थे काव्यांश में वैसे गद्यांश में आ चुके हैं, तो जो भी आपको बड़े तरीके से आते हो दो क्वेश्चन वो आप कर दें। यह है पहला वाला, इसके दो, दो ही क्वेश्चन दे रखे हैं, इससे पहले वाले में तीन दे रखे थे, दो करने थे, इसमें ती-, दो ही दे रखे हैं और दोनों ही करने हैं, या दूसरा वाला करें, इसमें भी दो ही क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। जो आपसे आता हो आप वही क्वेश्चन करें। अब आगे देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन, ये भी हमारे क्वेश्चन ही है, तो ये भी हमारे क्या है दो दो नंबर के हैं, चार नंबर के, यानी कि इसमें भी हमें दो क्वेश्चन ही करने हैं। जैसे उसमें लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, तो आप पहले पढ़ लें, ठीक है, बार बार बोल रहा हूँ पहले पढ़ लें कि पेपर हमारा, पेपर में हमें क्या पूछ रहा है वो, ठीक है। तो इसमें दो क्वेश्चन करने हैं, दो दो नंबर के हैं, टोटल है हमारा चार नंबर का क्वेश्चन।
ऐसे ही बारहवां क्वेश्चन है, बारहवें क्वेश्चन में एक एक नंबर का है का वाला और खा वाला है दो नंबर का। तो जो भी आपसे इसमें क्या है हमें दोनों ही क्वेश्चन करने हैं। तेरहवां क्वेश्चन, तेरहवें क्वेश्चन में क्या है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब इसमें कितने दे रखे हैं, एक दो तीन चार, चार में से हमें क्या है तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और जो क्या है एक क्वेश्चन दो नंबर का है तो तीन क्वेश्चन हो गए हमारे छः नंबर के। तो पहले पढ़ लें कि हमें कितने क्वेश्चन करने हैं, उसके बाद ही आप करें। अब ये जो हमारा खंड आ था, ठीक है, ये पूरा हो चुका है और ये टोटल हमारा छप्पन नंबर का आने वाला है, ठीक है। अब जो हमारा खंड बा है वो हमारा टोटल अब कितने नंबर का रह गया, चौबीस नंबर का, ठीक है। तो चौबीस नंबर का आएगा ये। तो इसे आप जरूर पढ़ के जाएं, इसमें बहुत बढ़िया नंबर मिलते हैं। इसमें लिखा हुआ है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में दीजिए। ये ऊपर गद्यांश हमें दे रखा है, ये नीचे क्वेश्चन दे रखे हैं। किन्हीं भी तीन प्रश्नों के आंसर इन चारों में से आपको देने हैं और एक का आंसर क्या है, दो नंबर का है, तो तीन के हो गए छः नंबर के। ऐसी हमारा पंद्रह है, इसमें क्या है किन्हीं दो क्वेश्चन के आंसर हमें बताने हैं, तीन हमें यहाँ पर दे रखे हैं। तो इसमें जो एक क्वेश्चन है वो हमारा कितने नंबर का है, दो नंबर का। ये पंद्रहवा क्वेश्चन था। सोलहवां क्वेश्चन है, सोलहवें क्वेश्चन में हमारे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, जिसमें हमें क्या है इसमें से जो हमें चार क्वेश्चन दे रखे हैं इसमें से हमें किन्हीं भी तीन क्वेश्चनों के आंसर यहाँ पर लिखने हैं। और जो एक क्वेश्चन है वो हमारा दो नंबर का है, तो क्या है इसमें तीन क्वेश्चन करने हैं, तो हमारा टोटल क्वेश्चन तीन करने हैं, तो तीन हमारे कितने नंबर के हो गए, छः नंबर के। और ये ज़्यादा बड़े क्वेश्चन होते नहीं है, इसलिए कह रहा हूँ कि आप इन्हें पढ़ के जाएँ। सोलह हो गए। सत्रहवा क्वेश्चन, इसमें क्या है हमें मतलब एक टाइप से आप ऐसे समझ सकते हैं कि हमें शब्द भी दे रखे हैं जो हमें भरने हैं, ठीक है, और यहाँ पर जिसमें भरने हैं वो भी हमें दे रखे हैं। जैसे लिखा है ना यहाँ पर, निम्नलिखित शब्दों में से उचित शब्द चुनकर किन्हीं चार वाक्यों में इस स्थानों को पूर्ति कीजिए। यानी कि हमें जो शब्द भरने वो भी दे रखे हैं और जहाँ पर भरने वो भी दे रखा है। बस आपको ये देखना है कि ये शब्द कहाँ पर हम लिखें कि जिससे वो वाक्य पूरा का पूरा सही हो जाए। और ये आधे नंबर का एक है, ठीक है, और ये चार है, टोटल हो गए दो नंबर के, आधे नंबर का एक है, ऐसे का पॉइंट है वो आधे नंबर का है। टोटल हमारे एक चार करने हैं इसमें और ये हो गए हमारे दो नंबर के। अब देखते हैं हम इसका अट्ठारहवां क्वेश्चन। तो अट्ठारहवें क्वेश्चन में भी क्या है हमें कि निम्नलिखित में से केवल चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक दो तीन चार पाँच, पाँच क्वेश्चन हमें यहाँ पर दे रखे हैं, पाँच में से किन्हीं चार के हमें क्या है यहाँ पर उत्तर देने हैं। और एक क्वेश्चन हमारा कितने नंबर का है, एक नंबर का। टोटल चार करने हैं तो हमारे कितने नंबर के हो गए, चार नंबर के। तो जो भी आपसे आते हो, ठीक है, जैसे संधि करो, संधि विच्छेद करो, समास विग्रह यानी कि समास विग्रह करना है, समास विग्रह का समास का नाम बताइए, यह है तीसरे में। और चौथे में हमारा है उपसर्ग को अलग करके लिखना है। और जो पांचवा क्वेश्चन है इसमें हमें शब्द दे रखे हैं, हमें चुनकर यहाँ पर भरने हैं, जैसे इससे ऊपर वाले क्वेश्चन में था, ठीक है।
तो ये हमारे अट्ठारह क्वेश्चन हो गए। अब देखते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन जो कि हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है। अब उन्नीसवें क्वेश्चन में हमें चॉइस दे रखी है, आपको दोनों में से जो भी आता हो आप वो कर सकते हैं। तो इसमें क्या है, जो पहला वाला दे रखा है तो निम्नलिखित शब्द में से किन्हीं चार का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। हमें यहाँ पर छः दे रखे हैं तो छः में से यहाँ पर हमें चार शब्द लेने हैं, जिससे हमें क्या है यहाँ पर पूरा एक वाक्य बनाना है, ठीक है। पर जो चार हैं ये हमारे कितने नंबर के हो जाएंगे, दो, यानी कि आधे आधे नंबर का आप एक मान सकते हैं, ठीक है। या तो आप ये करते हैं, अगर वाक्य वाक्य का प्रयोग कर सकते हैं तो वाक्य बना सकते हैं मतलब, और या आप दूसरा जो इसमें दे रखा है ये हमें hindi में अनुवाद दे रखे हैं, इसको किस में बदलना है, संस्कृत में। निम्नलिखित वाक्यों में से दो का संस्कृत में अनुवाद लिखिए। तीन वाक्य दे रखे हैं, कोई भी दो जो आपको आते हो उसे क्या है आपको संस्कृत में बदलना है। तो ये भी हमारे कितने नंबर का है, एक, एक नंबर का, तो दो हो गए हमारे दो नंबर के, ठीक है। तो ये हमारे उन्नीस क्वेश्चन थे और ये हमारा पूरा का पूरा पेपर हो चुका है। और मैंने आपको बता भी दिया किस खंड में कितने नंबर का आता है, किस टाइप में क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी चाहिए हो तो मैंने क्या है उस पर एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या ऊपर आपको आई बटन पर मिल जाएगा, आप वहां से जाकर वो प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। और अगर आपके दोस्तों के पास भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ना हो तो आप वो प्लेलिस्ट अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और ये वीडियो आज पहली बार देख रहे हो तो सबसे पहले क्या है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, ठीक है। क्योंकि अब क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सोल्यूशन के ऊपर वीडियो रोज ही अपलोड हो रही है, ठीक है। अगर आपने नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर नहीं कर रखा है तो आपको नहीं पता चलेगा कि वीडियो कब अपलोड हुई है, ठीक है। तो अब आप हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी, आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और सैंपल पेपर के साथ में। तब तक आप हमारी वीडियोस को शेयर करें।